It's not a game, it's a rage thing.
Hello students, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। आज हम इस वीडियो में अपना पाठ सबसे अच्छा पेड़ पढ़ेंगे। आखिर इस पाठ का नाम सबसे अच्छा पेड़ क्यों है? क्या इस पाठ में सबसे अच्छे पेड़ की बात की गई है? आइए जानते हैं आखिर इस पाठ में क्या है। तीन भाई थे। एक दिन सुबह के समय तीनों नए घरों की तलाश में निकल पड़े। गरम गरम धूप में वे सड़क पर चलते गए। थोड़ी देर में आम का एक बड़ा पेड़ आया। उसके नीचे ठंडी छां थी। कैसी छां थी? ठंडी छां थी। छां मीन्स शैडो। तीनों भाई उसके नीचे आराम करने लगे। एक बार क्या हुआ, तीन भाई थे और तीनों भाई कहाँ गए? घर की तलाश में गए। गरम गरम धूप में वे सड़क पर चलते गए। थोड़ी देर में उन्हें क्या मिला? एक बड़ा सा आम का पेड़ मिला जिसके नीचे ठंडी छां थी। तीनों भाई उसके नीचे आराम करने लगे। अब देखते हैं आगे क्या होता है। पेड़ के पके आम तोड़ तोड़ कर वे मीठा मीठा रस चूसने लगे। बड़े भाई ने कहा, भाई मुझे तो यही जगह पसंद है। आम के पेड़ से बढ़कर क्या हो सकता है? आम कच्चे होंगे तो हम अचार बनाएंगे और जब वे पक जाएंगे तो हम मीठे मीठे आम खाएंगे। कुछ आम हम बाद के खाने के लिए सुखा कर रख लेंगे। बड़े भाई ने कहा कि आम के पेड़ के नीचे रहने से अच्छा कुछ नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि जब पेड़ में आम लगेंगे तो वो क्या-क्या करेंगे? जब आम कच्चे होंगे तो वो अचार बनाएंगे, अचार मीन्स पिकल बनाएंगे, और जब वो पक जाएंगे तब मीठे मीठे आम खाएंगे और कुछ आम वो बाद में सुखाकर रख लेंगे। सूखे आम का हम क्या करते हैं? सूखे आम से हम बनाते हैं खटाई। खटाई का प्रयोग हम खाने में करते हैं, करते हैं ना। इस तरीके से बड़े भाई ने सोचा। देखते हैं क्या होता है आगे। पहले भाई ने आम के पेड़ के नीचे एक झोपड़ी बनाई और वह वहीं ठहर गया, लेकिन उसके भाई वहां नहीं ठहरे, वे आगे चल पड़े। क्या किया पहले भाई ने तो वहीं आम के पेड़ के नीचे एक झोपड़ी बना ली, एक हट बना ली, और जो बाकी के दो भाई थे वो वहां नहीं ठहरे। वो कहाँ चले गए? वो आगे चले गए दूसरी अच्छी जगह के तलाश में। अब बढ़ते हैं आगे, देखते हैं आगे क्या होता है। चलते चलते उन्हें केले के कुछ पेड़ मिले। तभी आसमान से एक काला बादल गुजरा। तभी आसमान से कैसा बादल गुजरा? काला बादल गुजरा। टप टप पानी बरसने लगा। दोनों भाइयों ने केले का एक एक पत्ता काट लिया। उसके साए में उन पर पानी नहीं गिरा। साए मीन्स शैडो।
शैडो को हम छां भी बोलते हैं और साया भी बोलते हैं। उन्होंने क्या किया, केले के पत्ते को काटा और छाता बना लिया, अम्ब्रेला बना लिया। जरा देर में बादल चला गया, बारिश रुक गई। दूसरे भाई ने कहा, बड़ी भूख लगी है, मुझे भी। तीसरे भाई ने कहा। दोनों ने केले का एक पत्ता चीरा, उन्होंने एक एक टुकड़े पर खाना परोसा और दोनों ने भरपेट खाना खाया। आप जानते होंगे दक्षिण भारत में केले के पत्ते पर खाना खाया जाता है। जब कोई उत्सव होता है या कोई फेस्टिवल होता है तब दक्षिण भारत में लोग केले के पत्ते पर खाना खाते हैं। अब क्या होता है, इसके बाद एक एक केला भी खाया। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से उन्होंने केले के पत्ते को छाते की तरह प्रयोग किया है। दूसरे भाई ने कहा, मैं तो यहीं घर बनाऊंगा, केले के पेड़ से अच्छा क्या होगा, बढ़िया केले खाने को मिलेंगे। कैसे केले खाने को मिलेंगे? बढ़िया अच्छे केले खाने को मिलेंगे। उनकी सब्जी बनाएंगे। जब केले कच्चे होते हैं तब उनकी सब्जी भी बना सकते हैं। कुछ केले हम बेच देंगे, उनके पैसे से हम चावल खरीद लेंगे और केले के पत्ते भी काम आएंगे। दूसरे भाई ने क्या सोचा कि मैं घर यहीं बनाऊंगा केले के पेड़ के नीचे, और उसके क्या-क्या फ़ायदे होंगे कि बढ़िया केले खाने को मिलेंगे, कच्चे केले की हम सब्जी बना लेंगे, कुछ केले हम बाज़ार में बेच देंगे और जब हम बाज़ार में बेचेंगे तब हमको क्या मिलेंगे, कुछ पैसे मिलेंगे। उन पैसों से हम चावल खरीद लेंगे और केले के पत्ते भी काम आएंगे। इस तरीके से दूसरे भाई ने सोचा। इसीलिए दूसरे भाई ने वहीं अपनी झोपड़ी बना ली। दूसरे भाई ने क्या किया, वहीं पर अपनी झोपड़ी बना ली। मगर तीसरा भाई आगे बढ़ता चला गया। चलते चलते उसे नारियल का एक पेड़ मिला। पेड़ बड़ा लंबा और पतला था। तीसरे भाई ने कहा, कैसी प्यास लगी है। टप, एक नारियल जमीन पर टपक पड़ा। तीसरे भाई ने अपना चाकू निकाला, खर खर नारियल की जटाएं साफ हो गईं। जब हम नारियल की जटाएं साफ करते हैं तो कैसी आवाज़ आएगी, खर खर की आवाज़ आएगी। फिर उसने नारियल के छिलके में छोटा सा छेद किया और उसका ठंडा मीठा पानी पिया। नारियल के पेड़ की छोटी सी छां। नारियल का पेड़ आप देख सकते हैं कि कितना लंबा होता है और उसके नीचे छोटी सी छां होती है। नारियल का पानी मीठा होता है, ठंडा होता है। तीसरे भाई को प्यास लगी थी, उसने नारियल के खोल को खर खर करके साफ किया और उसमें एक छेद किया। फिर क्या किया, नारियल का मीठा पानी पिया। अब देखते हैं आगे क्या होता है।
तीसरा भाई उसी छांव में बैठ गया और सोचने लगा, आम का पेड़ बहुत बढ़िया होता है। बढ़िया मीन्स बहुत अच्छा, और आम भी बड़ा अच्छा फल है। केले का पेड़ बड़े काम का होता है और केला खाने में अच्छा होता है। पेड़ नीम का भी अच्छा है, उसकी दातून बड़ी अच्छी रहती है। दातून मीन्स ब्रश। आपने देखा होगा गांव में लोग नीम के पेड़ की टहनी तोड़ लेते हैं और उसे ब्रश की तरह यूज कर लेते हैं। बहुत ही अच्छी होती है। अगर हम डेली दातून करते हैं तो हमारे दांत कभी खराब नहीं होते हैं। घर में कोई बीमार हो तो लोग नीम की टहनियाँ दरवाजे पर लटका देते हैं। अगर कोई बीमार होता है तब क्या करते हैं, जो नीम की टहनियाँ होती हैं, ब्रांचेज होती है, उनको दरवाजे पर लटका दिया जाता है। जैसे चेचक एक बीमारी होती है, चिकन पॉक्स, जब वो हो जाती है तब गांव में लोग नीम के पेड़ की टहनियों से हवा करते हैं बीमार व्यक्ति पर, जिससे वह जल्दी सही हो जाता है। मेरे पास नीम का पेड़ हो तो मैं उसकी टहनियाँ भी बेच सकता हूँ और पेड़ मुझे ठंडी छां भी देगा। और अगर कहीं मेरे पास रबड़ का पेड़ होता तो मैं अपना चाकू निकालकर पेड़ की छाल में एक लंबा चीरा लगा देता, चीरे के तले में एक प्याला रख देता, पेड़ के दूधिया रस को मैं प्याले में भर लेता, रस को पकाकर मैं रबड़ बना लेता, रबड़ मैं बेच देता, रबड़ से लोग गुब्बारे, टायर और तरह तरह की चीज़ें बना लेते। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अब वो रबड़ के पेड़ के बारे में सोच रहा है। रबड़ का पेड़ कैसा होता है? बाकी पेड़ों की ही तरह होता है, बस उसमें अंतर यह होता है कि जब हम पेड़ के तने में, स्टेम में एक चाकू से अगर चीरा लगा दें तब वहाँ से मिल्क जैसा लिक्विड निकलने लगता है, उसको हम प्याले में इकट्ठा कर लेते हैं। यही रबड़ होती है। इसी रबड़ से हम गुब्बारे बनाते हैं, टायर बनाते हैं और तरह तरह की रबड़ की चीज़ें बनाते हैं। वह सोच रहा है बैठे बैठे, कहीं नीम के पेड़ के बारे में, कहीं रबड़ के पेड़ के बारे में। आगे क्या होता है? अच्छे पेड़ों की क्या कमी है? बहुत सही बात है, सभी पेड़ अच्छे होते हैं। नारियल के पेड़ की ही सोचो, नारियल की जटाओं को काट कर मैं मोटी डोरियां बना सकता हूँ। नारियल की जटाओं से क्या बन सकता है? मोटी मोटी डोरियां बना सकते हैं। और डोरियों से मैं मजबूत चटाइयाँ भी बना सकता हूँ। चटाइयाँ मीन्स मैट। रस्सियों और चटाइयों को मैं शहर जाके बाजार में बेच सकता हूँ। मैं नारियल का पानी भी पी सकता हूँ। मैं नारियल की गरी खा सकता हूँ। आपने भी नारियल की गरी खाई होगी। और कुछ गरी सुखाकर मैं खोपरा भी तैयार कर सकता हूँ। खोपरा मीन्स जो ड्राई गरी होती है, ड्राई कोकोनट होता है, उसे खोपरा भी कहा जाता है। खोपरे को पेर कर मैं गोले का तेल निकाल सकता हूँ। गोले मीन्स नारियल, नारियल को क्या बोलते हैं? गोला भी बोलते हैं। और नारियल का तेल हम उस खोपरे से निकाल सकते हैं। पेर कर मतलब पेरना, तेल निकालने को किसी चीज़ से हम जब तेल निकालते हैं तब उसे हम पेरना बोलते हैं, ठीक है। गोले का तेल साबुन और कितनी ही चीज़ें बनाने के काम आता है। अब जो नारियल का तेल होता है उससे साबुन बनता है और ना जाने कितनी चीज़ें बना सकते हैं। नारियल के छिलके को साफ करके कटोरे और प्याले बना सकता हूँ। ठीक तो है, मेरे लिए तो यही पेड़ सबसे अच्छा है। उसने क्या सोचा, नारियल के छिलके को साफ करके मैं उससे कटोरा बना सकता हूँ, बाउल बना सकता हूँ, उसमें मैं पानी पी सकता हूँ। आपने देखा होगा जो साधु बाबा आते हैं, या आपने देखा होगा कहीं पर साधु बाबा को, उनके पास हमेशा एक नारियल का कटोरा रहता है, वह उसी में पानी भी पीते हैं। इसीलिए तीसरे भाई ने नारियल के तले अपनी कुटिया बनाई और मजे से रहने लगा। उसने क्या किया, नारियल के पेड़ के नीचे अपनी कुटिया बनाई, झोपड़ी बनाई और वहां मजे से रहने लगा। तुम्हारे लिए कौन सा पेड़ सबसे अच्छा है? अब आपके लिए यह प्रश्न है जिसे आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपके लिए कौन सा पेड़ सबसे अच्छा है। इस कहानी को लिखा है जे भारत दास ने। मेरे हिसाब से तो सारे पेड़ अच्छे होते हैं, क्योंकि सभी पेड़ हमें कुछ ना कुछ देते हैं। कुछ पेड़ हमें ठंडी छां देते हैं, कुछ पेड़ हमें फल देते हैं, कुछ पेड़ हमें भिन्न भिन्न तरीके की चीज़ें देते हैं जिनसे हम बहुत ढेर सारी वस्तुएं बना सकते हैं। जैसे रबड़ का ही पेड़ देख लीजिए। इस तरीके से सारे पेड़ अच्छे होते हैं। यह आपका था पाठ सबसे अच्छा पेड़। इसको आप पढ़िए, अच्छे से नए शब्दों को ढूंढिए और अगर अभी आपके मन में कोई डाउट है तो उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। आज के लिए इतना ही। Bye bye students.